सर्वप्रथम तो स्पष्ट रूप से कांग्रेस पार्टी इस विभत्स कांड की निंदा करती है। अशोक गहलोत जी ने, उनकी सरकार ने छह घंटे के भीतर भीतर आरोपियों को गिरफ्तार किया। आज छह बजे शाम को सर्वदलीय बैठक बुलाई। इस पूरे मामले को फास्ट ट्रैक में भेज दिया है। जांच में जो उभर कर आया उस आधार पर अशोक गहलोत जी ने खुद ही एनआईए को पूरा सहयोग देने की बात की है और जो माहौल खराब किया जा रहा है पूरे देश भर में किया जा रहा है, अजय जी ने आपको कुछ उदाहरण दिए हैं, उस पर अशोक गहलोत जी पिछले दो महीने से कई बार सार्वजनिक तौर पर माननीय प्रधानमंत्री जी और माननीय गृह मंत्री जी को आह्वान कर चुके हैं कि आप राष्ट्र के नाम संबोधन कीजिए, आप नफरत इस समाज में जो बढ़ रही है उसको रोकने की कुछ कदम उठाइए, आप शांति बनाए रखने की अपील पूरे देश में कीजिए, क्योंकि हर गली मोहल्ले में आपको पोलराइजेशन स्पष्ट तौर पे दिख रहा है। हम भी बहुत घूमते हैं, अलग-अलग राज्यों में जाते हैं, हर जगह आपको यही विवाद की बात क्यों सुनाई देती? पहले ऐसा क्यों नहीं था, अब ऐसा क्यों है? ये तमाम सवाल हैं, तमाम पहलू हैं जिन पर हम सबको अब विचार करना होगा। आपने पुलिस इनएक्शन के बारे में पूछा, तो जैसा मैंने कहा, जांच में जो भी दोषी पाया जाएगा उसके खिलाफ कड़ी से कड़ी कार्रवाई होगी, इसमें किसी को कोई संशय नहीं करना चाहिए। अशोक गहलोत सरकार को अपने राजधर्म का पूरा ज्ञान है। तुष्टिकरण की बात करने वाले भूल जाते हैं, 2017 राजस्थान राजसमंद जिले में शंभूलाल रैगर ने एक वीडियो बनाया किसी का कत्ल करते हुए और उसको वायरल किया। उस शंभूलाल रैगर के पक्ष में एक पार्टी विशेष के लोग, मेरा शहर है उदयपुर, उसमें अदालत के गुंबज पे चढ़ के तिरंगा हटा के अपना झंडा फहराया उन्होंने। तुष्टिकरण की बात करने वाले भूल जाते हैं, सुबोध सिंह पुलिस का अधिकारी अपना काम कर रहा था उत्तर प्रदेश में, उसकी निर्मम हत्या हुई और हत्यारों का स्वागत हुआ, माल्यार्पण हुआ, उनका महिमा मंडन हुआ। तुष्टिकरण की बात करने वाले यह भी भूल जाते हैं कि कमलेश तिवारी की निर्मम हत्या हुई, उसकी सुरक्षा किसने कम की थी।
जो तुष्टिकरण की आज बात कर रहा है उसको मैं याद दिला दूं, छह घंटे में गिरफ्तारी हुई है अशोक गहलोत की सरकार ने की है। जो तुष्टिकरण की बात करते हैं उन्हें मैं याद दिला दूं, राहुल भट्ट के हत्यारे कश्मीर में कहां हैं, क्या कार्रवाई हुई उन पर? मैं उनसे पूछना चाहता हूं, सुबोध सिंह के हत्यारों का माल्यार्पण क्यों हुआ? अखलाक के हत्यारे की जब मौत हो गई डेंगू से, उसकी लाश पे तिरंगा रखने कौन गया था? महेश शर्मा गए थे। यह तुष्टिकरण की बात करेंगे हमारे से? कांग्रेस सरकार संविधान से बंधी हुई सरकार है और हर सरकार को संविधान के दायरे में रहकर काम करना चाहिए। कांग्रेस सरकार ने वह किया, करके दिखाया, छह घंटे में गिरफ्तारी हुई। न मजहब देखा जाएगा, न धर्म देखा जाएगा, न जाति देखी जाएगी, न वर्ग देखा जाएगा, सिर्फ और सिर्फ कानून सम्मत कार्रवाई की जाएगी। इस बात का हम आपको आश्वासन देते हैं।